गुद्मानिंग स्टुडेंट्स मैं सोनिय सिंगला अज फेर दोड़ा स्वागता है मेरे यूट्यूब चैनल ते असी अदेल कार रहे हैं टीचिंग ऑफ इंग्लिश दी क्लास आज ज़दा मेरा टॉपिक है ज़द की सब्जेक्ट मेरा बनी ज़दा में एक प्रेक्टिकल आस्पेक्ट है जो दो असी चुने होई material नो systematically class दे विच जाके present कर देया उस नो असी method कर देया ता method की है it is a way of presenting subject matter to the students जो असी approach दे विच्च subject matter दी चोन किती सी whether it may be the structure, it may be the situation, it may be the communicative language जो असी चीज नो जदो असी classroom दे विच बच्चिया नो पढ़ाना है that is called method असी यह भी कह सकते है की ओ एक practical aspect है approach जदके method एक practical aspect है it is the basic tool of teaching जड़ा method है एक tool of teaching है पढ़ाना एक त्रिक्का है a teacher can use a single combination of methods to present his subject matter can the path जरूरी नीट की teacher इक कोई method दा इस्तेमाल करेगा एक teacher subject matter दे according बख्रे बख्रे method दा इस्तेमाल कर सब्दे for example जदो असी grammar टीच कर दे है ता एक teacher ओदे विच डारेक्ट method inductive deductive method दा इस्तेमाल कर दे है ठीक है इस तरीके ना जरूरी नीकिया सी single method यूज करिए now come to the common methods of teaching English और अंग्रेजी पढ़ा होंदे विच जड़े सदा कारण method आम तो औरते जड़े सी वर्त देयां वो केड़े केड़ेने सब्तों पहला में रांदे ग्रामर ट्रांसलेशन method एस दे विच्छों देखो दो चीजां पता कर लागरी है नहीं एक तक grammar फिर दूसरा है गया translation एह एक traditional method है classical method है जैनों उसी older method कह सक देया language teaching दा उन एस method में तर नों दस्ते दो चीजां दे उपर सित्यां देना है एक grammar दे उपर एक translation दे उपर in this method target language is taught by translating it into mother tongue देखो एक aspect clear हो गया कि ए जड़ा method है translate कर दे जड़े अंग्रेजी ले facts ने उना नों mother tongue दे वीच using the rules of grammar जाने कि ये दे वीच जड़ी language teach किती जान दी है वो grammar दे रूसे उपर बेस करके teach किती जान दी है जो चीजां हो गया grammar दे रूस नों के आण विच रख्या जान दा है जो चीज इसी पढ़ानी है चाहे grammar दे रूस हों चाहे कोई भी subject matter हो वे इन्हों असी mother tongue दे वीच translate करके पढ़ाना basic unit जड़ी है यह that is teaching is basic unit of teaching is word जाने के वीचे शब्दा दे उपर focus किता जान दा है ना के वाक दे उपर second जड़ा है the main point है कि एह principle of known to unknown दे उपर अधारित है known जाने की साधी mother tongue unknown जाने की साधी target language एदे वीचे psychological principle है कि जो तुसी जान दे हो तो अधिमात पा शदतों नो ग्यान है ओ सा इस्तेमाल करके तुसी foreign language टार्गेट लेंगोईस वालनो प्रोसीड करने next है deductive approach मैं उपरे दस्या सी कि एदे वीच असी grammar दे rules नो follow कर देया grammar दे rules नो we teach कर देया तांके एदे वीच accuracy आ सके ठीक है ताँ एदे वीच असी deductive approach नो follow कर देया grammar दे rules टीच किते जाने ने using the mother tongue then we proceed to the functional aspect ताँ असी ए कह सक देया एस approach दा जड़ा main emphasis है that is on accuracy not on the fluency second method साथ है direct method डायरेक्ट जाने की परतक्ख वी दी डायरेक्ट जिमें के नाम दोर बता लग देया कि एदे वीच असी mother tongue नो sorry target language नो directly teach कर दिया एदे वीच mother tongue दा कोई रोल नहीं होंदा एक natural method है English teaching दा target language is taught without using the mother tongue मातबाश दा इस्तेमाल किते बिना सिद्धे तोरते ही जड़ी target language है वो इच किती जन्दी है एनों असी reform method fanatic method भी कह सकते हैं reform method एसली क्योंकि एदे वीच जड़ा सड़ा पुरातन method सी grammar translation method एदियां जड़ियां कमियांनों दूर करके सुधा रहा गया है secondly fanatic क्या जन्दै क्योंकि एदे वीच असी अपनी mother tongue दिया नहीं बल्के target language दे fanatic सा घ्यान दिने तुने भी घ्यान दी जड़ी जानकारी दिखती जान दी है next text target language is presented using actions pictures demonstrations in a natural environment एदे वीच जड़ी target language है ओनों असी वक्रियां वक्रियां क्रियां कोई भी picture तस्वीरां दे नांग जा प्रदर्शन वीधी दे नांग directly teach कर दे एदे वीच कोई भी formal grammar है जड़ी जानी की rules grammar दे teach नहीं किते जान दे ते grammar है जड़ी पुड़ाई दे जान दी है क्यों क्योंकि grammar तो बिना कोई भी जड़ी पाश आए होदा ग्यान अधूर पर एदे वीच ग्रैमर दा जड़ा method है that is taught inductively, inductively मतलब आगमण भी दी एदे वीच असी specific to general proceed करने, inductive approach follow करनी है जदो असी किताब दे वीचों कुछ भी प्रदा रहे हैं तो ओदे नालो नाल असी जड़ा inductive method यूज कर दे होए grammar नो teach करने, ना के formal grammar teach करनी है एदे वीच की है emphasis on करने correct pronunciation बच्चे दी उच्चारन दे उपर जोड़ दिता जानदा है क्योंकि directly जदो उसी use करांगे, mother tongue नो उसी पासे करांगे ता उदे वीच जसी बच्चे दा शुद उच्चारन वाले नो लीड करांगे ते एदी जड़ी basic unit है teaching दी, that is a sentence, not the word एदे उपर अकसर question उच्चा जानदा है कि जड़ी grammar translation method दी, basic unit, starting unit की है या प्रान दी, word ते जड़ी direct method दी है गया है, वह गया है वाक, क्योंकि जदो उसी पाशा बोल देया, ता असी वाक्खा न इस्तेमाल कर देया, वाक्खा न वीच बाशा न उपड़ा है जानदा है, वाक्ख तो शुरू करके असी पाशा न जान देने, वाक्ख दे वीच शब्द भी cover हो ज तीसरा नेड़ा साथा method है पड़ा आंदा, देट इस bilingual method, bilingual method of teaching English, bilingual जिमें के नाम तो ही पता लग रहे है, बाई मतलब दो, लिंगल मतलब पाशा म, एदे वीच असी दो पाशा मांदा इस्तेमाल कर देया, फर्स्ट वान इस mother tongue, second one is target language, बाई लिंगल method, बाई प्लास लिंगल, बाई मतलब दो, लिंगल मतलब पाशा म, एदे वीच दो पाशा मांदा, एदे वीच दो पाशा मांदा होनो केडिया केडिया ने, mother tongue and second one is target और foreign language, जो वसी पढ़ा नहीं है, एदे वीच साथी जिनी target language है, that is English और एदे वीच की किता जांगा, a teacher clears the difficult meanings, difficult words, phrases by translating into, by translating it into mother tongue जानी कि एदे वीच जो भी ओक्षे शब्द होन देने, ओक्षे वकंश होन देने, जा ओक्षे बाक होन देने, एक teacher और नहीं क्लियर करन दे लिए, बच्चें दी रियल लाइफ देना जोड़न लिए, mother tongue दे वेच ट्रांसलेट कर दे, ठीक है, जो दो बच्चा और शब्दानों सिख जांदे, ता असी mother tongue दे इस्तेमाल है, हौली हौली कट कर दे जाने है, ते target language वालनों प्रोसीड कर दे जाने है, जड़ी असी पहला एक चीज देखी सी, कि जगों असी डारेक्ट एक चीज नो फालो कर दे है, ता असी mother tongue तो थोड़ा दूर हट जाने है, एदे वीच एमेदा नहीं हैगा, एदे वीच सिर्फ बे इसी एंड फ्लुएंसी, जाने कि एदे वीच जो दोनों मेथड सी ओनानों कम्बाइन करन दे कोशिश किती गई है, एदे नाल बच्चा एकुरेटली भी सिख दे है, क्योंकि ओनों वाट्स दे मिनिंग क्लियर है, क्योंकि ते सेकंड ली फ्लुएंट भी हो जान दे है, क् एनों अपने डेली रूटीन दे वीच हुज कर दे है, एक गल्दते आम रखने है, कि असी ग्रामर ट्रांसलेशन दे वीच भी मदर टंग दा इस्तेमाल किता सी, ओदे नालों एदा की पर्क है, असी ओनों भी बाइलिंग्वल कह सकते सी, पर्क सिर्फ एन है कि एदे वीच इस जड़ी हैं दो पर्शाम आने होना दा इस्तेमाल कि टीचर द्वारा किता जंद है, ना के बच्चें द्वारा, बच्चे जड़े क्लास्रों दे वीच दलबाद कर देने, ज़े क्लास्रों दजरा सब्जेक्ट मेंटर पढ़ देने, वो टार्गेट लेंगोज दे सब्सक्राइब करो, थेंक्स